हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब मज़े में होंगे। तो आज फिर हाजिर हूं मैं आपके लिए एक और मज़ेदार सी recipe लेकर। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ अंडे की एक बहुत ही यम्मी recipe शेयर करूंगी जो बच्चों और बड़ों सभी को बहुत पसंद आएगी। आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। घर में कोई पार्टी हो या कोई भी स्पेशल ओकेजन हो तब भी आप इसको एज ए स्टार्टर अपने मेहमानों के आगे सर्व कर सकते हैं। ये बहुत मज़े के लगते हैं। तो देर किस बात की, चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज की recipe. तो इस recipe के लिए मैंने लिए हैं यहाँ पर पाँच उबले हुए अंडे। अंडों को सिंपली मैंने नमक के पानी में बॉईल कर लिया था और इनको छील लिया है। अब हम अंडों को इस तरह से चार चार टुकड़ों में डिवाइड कर लेंगे। एक अंडे में से हमें चार टुकड़े करने हैं फ्रेंड्स। अब थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालकर हम इन अंडों को सीजन कर लेंगे फ्रेंड्स, ताकि अंडे बाद में बिल्कुल भी फीके ना लगें। नमक मिर्च डालने के बाद इन अंडों को हाथ से या स्पून से मिक्स नहीं करेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि आप जानते हैं कि जो जर्दी है वह बहुत इजीली सफ़ेदी से अलग हो जाती है। तो अगर हम इसको हाथों से या किसी स्पून वगैरह से मिक्स करेंगे तो ये जर्दी टूटने लगेगी और काफ़ी मैसी सा हो जाएगा, जो कि देखने में और खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो हमें क्या करना है कि इस तरह से इसको शेक करना है और टॉस करना है ताकि जो नमक और मिर्च है वो अच्छी तरह से हर एक पीस के ऊपर लग जाए। तो अभी अंडों को रखते हैं साइड में और करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तैयारी। तो यहाँ एक बोल में मैंने ले लिया है वन फोर्थ कप जितना मैदा और वन फोर्थ कप जितना ही मैं इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स। अब इसको बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे फ्रेंड्स। तो मैंने आधा चम्मच के करीब इसमें डाला है काली मिर्च पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, और इसमें डाला है गार्लिक पाउडर जो कि है करीब आधा पौन चम्मच, और मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा, ये बिल्कुल भी तीखा नहीं होता पर इससे recipe का कलर अच्छा आता है। अब सभी चीज़ों को एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक अच्छा सा बैटर तैयार करेंगे। और जो मैंने गार्लिक पाउडर लिया है फ्रेंड्स, आप उसकी जगह चाहें तो गार्लिक पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास गार्लिक पाउडर नहीं हो तो, और या फिर आप इसको टोटली स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन गार्लिक पाउडर से इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है तो इसलिए मैंने इसमें डाला है। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा बैटर है उसकी थिकनेस किस तरह की है। तो फ्रेंड्स हमारा बैटर तैयार है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ मैंने एक पैन में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। तो हम इस तरह से एक एक पीस अंडे का उठाएंगे और इस बैटर में कोट करेंगे और इसको डाल देंगे ऑयल में। इसके लिए ऑयल जो है वो अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए फ्रेंड्स, क्योंकि जो ऊपर की कोटिंग है उसी को हमें पकाना है और अच्छी तरह से क्रिस्पी करना है। जो अंदर अंडा है वो तो ऑलरेडी पका हुआ है। तो गैस की फ्लेम हम मीडियम टू हाई रखेंगे और बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म तेल में भी इसको फ्राई नहीं करेंगे फ्रेंड्स, वरना जो कोटिंग है वो ऊपर से काली हो जाएगी। और हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपके साथ एक और इम्पॉर्टेंट टिप शेयर करूँगी कि जब हम अंडों को इस तरह से फ्राई करते हैं तो कभी-कभी जो अंडे हैं वो चटकते हैं, फटते हैं, तो आप बहुत केयरफुली इनको फ्राई कीजिएगा ताकि आपके ऊपर छींटे ना आए। तो इन्हीं सब टिप्स को ध्यान में रखते हुए आपने हर तरफ से अंडों को उलटते पुलटते हुए अच्छी तरह क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है फ्रेंड्स। आप इन अंडों को एज अ स्नैक भी एंजॉय कर सकते हैं किसी भी चटनी, सॉस या डिप के साथ। ये बहुत मज़े के लगते हैं। अभी मैं आपको इनकी क्रिस्पी साउंड भी सुनाऊंगी फ्रेंड्स।
और पीछे रोड से कहीं एंबुलेंस गुजर रही है तो उसके हूटर की आवाज़ आ रही थी फ्रेंड्स, तो उसको प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। अब ये मैंने दूसरा बैच भी फ्राई कर लिया है। तो अंडे फ्राई हो चुके हैं फ्रेंड्स, तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ जिस ऑयल में हमने अंडे फ्राई किए थे फ्रेंड्स, उसी में से मैंने करीब तीन चार बड़े चम्मच जितना ऑयल इस पैन में रहने दिया है, बाकी का मैंने अलग कर दिया है। अब वन टेबल स्पून जितना बारीक कटा हुआ लहसुन और वन टेबल स्पून ही हमने इसमें ऐड किया है बारीक कटा हुआ अदरक। अब इन दोनों ही चीज़ों को हम सिर्फ कुछ सेकंड्स के लिए सौटे करेंगे फ्रेंड्स। इनको हमें बहुत देर तक फ्राई नहीं करना है, वरना इनका टेस्ट चेंज हो जाएगा। अब लहसुन और अदरक दोनों सौटे हो गए हैं, तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये चॉप्ड अनियन। एक मीडियम साइज़ की अनियन को मैंने रफली चॉप कर लिया है, ना ज़्यादा बारीक है और ना ही ज़्यादा मोटी। अब इस प्याज को भी बस थोड़ी सी देर के लिए सौटे करेंगे, करीब एक दो मिनट जितना। इसका जो कलर है बस हल्का सा चेंज हो जाए। अब हमने इसमें ऐड कर दी है हरी मिर्च। हरी मिर्च के साथ साथ अगर आपके पास कैप्सिकम यानी शिमला मिर्च हो फ्रेंड्स, तो वो ज़रूर ऐड करिएगा इसमें, उससे इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। पर आज मैं इसको बिना शिमला मिर्च के ही बना रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे पास शिमला मिर्च अवेलेबल नहीं है, लेकिन मेरे दोनों बच्चों को ये बहुत पसंद है, तो आज इसके लिए फरमाइश कर रहे थे वो, तो सोचा आपके साथ भी इसकी रेसिपी शेयर कर दूँ। प्याज सौटे हो गई है, तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ये सोया सॉस, करीब एक से दो बड़े चम्मच जितनी। अगर डार्क सोया सॉस है तो आप कम ऐड कीजिएगा। और मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टोमेटो केचप। अब इसमें रेड चिली सॉस और विनेगर को भी मैंने ऐड कर दिया है फ्रेंड्स, और दोनों ही चीज़ें मैंने ली हैं करीब एक एक चम्मच जितनी। अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मैंने इसमें इस टाइम पर कोई भी नमक नहीं डाला है फ्रेंड्स, क्योंकि जो टोमेटो केचप और ये सोया सॉस वगैरह होती है, इन सभी सॉसेज में ऑलरेडी नमक होता है। लेकिन अगर आपको ज़रूरत लगे तो इस पॉइंट पर आप इसमें नमक भी ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही मज़ेदार सी खट्टी मीठी और चटपटी सी सॉस बनकर तैयार हो गई है। तो हमने इसमें ऐड कर दिए हैं ये फ्राइड अंडे। अब इन्हें स्पैचुला से इस तरह उलटते पुलटते हुए इस सॉस से पूरी तरह से कोट कर लेना है फ्रेंड्स। और ये लीजिए हमारे गर्मा गर्म बहुत ही मज़ेदार अंडा चिली बनकर तैयार हैं। तो चलिए अब इनको सर्व कर लेते हैं, क्योंकि मेरे दोनों ही बच्चे आ गए हैं अपने अपने फोक्स लेके मेरे पास, क्योंकि बिल्कुल भी रेजिस्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो मेरे कहने से आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, आपको और आपके घर वालों को ये बहुत पसंद आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.